अभी एक साथी ने सवाल पूछा कि सर मान लीजिए हमने किसी की गारंटी ले ली और अब वो लोन नहीं भर रहा, वो डिफॉल्ट कर जाता है या उसकी ईएमआई बाउंस हो जाती है, तो इसमें क्या नियम है? मैंने ऐसे बताया था मैंने कि जब गारंटी लेनी है तो गारंटी एक्ट के बारे में पढ़ना चाहिए, जानना चाहिए, गारंटर से नाम कैसे हटवा सकते हैं। लेकिन मुझे लगा सवाल सही है, मुझे इस पर बात रखनी चाहिए कि नियम क्या है। दो तीन चीजें समझ लीजिए। जब आप गारंटी लेते हैं तो गारंटी का मतलब क्या होता है? गारंटी का मतलब होता है कि मैं इस व्यक्ति को अच्छी तरह से जानता हूं, इसकी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन अच्छी रही है, मैं इस पर भरोसा करता हूं और मेरे कहने पर बैंक इस पर भरोसा कर सकता है, इसे पैसा दे सकता है। और कल को अगर ये लोन डिफॉल्ट कर जाता है, ईएमआई नहीं भरता है, किसी कारणवश भी इसका इंटरेस्ट नहीं पे कर पा रहा या प्रिंसिपल पे नहीं कर पा रहा, तो मैं इसकी जिम्मेदारी लेने को तैयार हूं। मैं या तो इससे पैसा दिलवाऊंगा और यदि ये पैसा नहीं देगा तो मैं इसकी तरफ से पैसा दे दूंगा। आप मुझसे पैसा वसूल कर सकते हैं, आप मेरे बैंक से पैसा निकाल सकते हैं, आप मेरी प्रॉपर्टी ले सकते हैं, आप मुझसे किसी तरह से भी उगाही कर सकते हैं उस पैसे की। आपने खुद ही कहा है ना, और आपने साइन किया है गारंटर के तौर पर। अगर आपने गारंटर के तौर पर साइन कर दिया तो ये गारंटर का नियम यही है कि आपसे पैसा वसूला जा सकता है। अब जो लोग कह रहे हैं कि मुझसे बैंक पैसे वसूल रहा है, मैं क्या करूं, ऐसे केस में मैंने पहले भी बताया था, ऐसे केस में कुछ ज्यादा हो नहीं सकता। आप अगर उससे संबंध अच्छे हैं आपके तो आप उससे पैसे लेकर के या उसको फोर्स करिए किसी तरह से वो पैसे पे कर दे। अगर आपके अकाउंट से पैसे काटे जा रहे हैं तो आपके अकाउंट में डाल दे, वहां से पेमेंट हो जाए। लेकिन अगर उसके पास पैसे हैं ही नहीं, क्योंकि अगर होते तो अपने अकाउंट में डाल देता, तो कम से कम आप उस पर दबाव बना सकते हैं। अगर वो रिश्तेदार है आपका, अगर आपकी रिश्तेदारी में जानकार में है तो आप उस पर अलग अलग तरह से रिश्तेदारों से इधर से उधर से दबाव बना सकते हैं। लेकिन अगर आपकी ज्यादा जान पहचान नहीं है, आपने सिर्फ यारी दोस्ती में ऐसा कर दिया था और अब दोस्ती भी उतनी अच्छी नहीं रही है, या रिश्तेदारी में ऐसा कर दिया था लेकिन अब रिश्तेदारी में संबंध अच्छे नहीं रहे, ऐसे केस में आप बैंक से रिक्वेस्ट जरूर कर सकते हैं कि बैंक आपका नाम हटा दे। लेकिन पूरी पूरी संभावना है कि बैंक नाम नहीं हटाएगा, क्योंकि जब तक कोई नया गारंटर ना मिल जाए, वो व्यक्ति नया गारंटर ना दे दे, तब तक बैंक पुराने वाले गारंटर का नाम नहीं हटाता। नियम यही है कि गारंटी देने से पहले आपको सोचना चाहिए था। अगर आपने एक बार गारंटी दे दी तो अब गारंटर का नाम रहेगा, और जब तक वो नया गारंटर ना दे, अब ये तो उसके बिहेवियर के ऊपर है, उसके सोच के ऊपर है, उसके आपसे संबंधों के ऊपर है, उसके अपने व्यवहार के ऊपर है, उसके अपने अंतरात्मा की आवाज के ऊपर है कि वो व्यक्ति डिफॉल्ट करे लेकिन वो गारंटर के साथ गलत ना होने दे। लेकिन जब व्यक्ति डिफॉल्ट कर जाता है, व्यक्ति लोन नहीं भर पाता है, गारंटर के ऊपर आफत आ जाती है, अक्सर संबंध खराब ही होते हैं या इस कारण संबंध खराब हो जाते हैं और अब वह व्यक्ति नाम भी नहीं हटवाता। फिर भी बैंक में जाइए, बैंक में जाकर के जो नियमावली है, जो रूल बुक है, उनसे पूछे कि क्या रूल है, अब मुझे अगर नाम हटवाना हो तो नियम क्या है। हर बैंक के अलग अलग है, प्राइवेट बैंक के लिए अलग है, सरकारी बैंक के लिए अलग है, आरबीआई की गाइडलाइंस भी है कुछ, आप वहां जाके पता करिए। पहले तो हो सकता है वो बैंक मना करे तो रिटर्न में बात करे कि मैं इस व्यक्ति का लोन लोन गारंटर था, लेकिन ये गलती से डिफॉल्ट कर गया है और मुझे इसके बारे में जानकारी नहीं थी। और जो है जेन्युइन बताइएगा, आप उसे नहीं जानते थे, आपने नाम ले दिया, गलती से उसने नाम ले दिया, जो भी रीजन रहा हो, और अब आप क्यों नाम हटवाना चाहते हो वो बताइएगा और उनसे पूछिएगा इसका प्रक्रिया बताइए, प्रोसेस बताइए, मैं उसकी गारंटी नहीं लेना चाहता या मैं गारंटर के तौर पर अपना नाम हटवाना चाहता हूं। अगर उसके साथ आपके संबंध अच्छे होंगे, वो दूसरा गारंटर दे देगा तो नाम हट सकता है। अगर बैंक चाहेगा तो बैंक भी दूसरा गारंटर उससे मांग सकता है, लेकिन ये बैंक के विवेक पर डिपेंड करेगा। लेकिन हाँ, कम से कम लेटर दे देंगे, नाम हटवाएंगे, कल को बैंक जब आपके खिलाफ केस करेगा, कोर्ट में जाकर के आप बोल पाएंगे कि मैंने बैंक को ऐसा बताया था, मैंने जानकारी दी थी, मैंने पूरा सिनेरियो बताया था और इस केस में मैं भी विक्टिम हूं। आप बोल सकते हैं कि मैं भी खुद विक्टिम हूं, मुझे उस व्यक्ति ने अंधेरे में रखा, मुझे सही जानकारी नहीं दी, इसलिए मैंने उसकी गारंटी ले ली, बाद में पता चला वो व्यक्ति डिफॉल्टर है, तो मेरे साथ अन्याय हो रहा है, अत्याचार हो रहा है, कम से कम मेरे साथ अन्याय ना हो। और कोर्ट भी संज्ञान लेगा, अगर कोर्ट को लगेगा वाकई में आपकी बात सही है, जेन्युइन है, आपका साथ देना चाहिए, तो उम्मीद है कि कोर्ट भी आपके पक्ष में फैसला कर सकता है। लेकिन हट जाना या नाम हटा देना थोड़ा सा मुश्किल तो है। नियम यही है कि आपने गारंटी ली है तो आपको पैसा तो भरना पड़ेगा, क्योंकि आपने कहा ना, जब बैंक ने आपसे पूछा कि गारंटी देने को तैयार हो, आपने कहा हाँ तैयार हूं, तो इसका मतलब यह था इसके पैसे मैं भरने को तैयार हूं, इससे पैसे मैं दिलवाने को तैयार हूं, इसकी जिम्मेदारी मैं लेने को तैयार हूं, अगर ये भाग जाता तो मैं पैसे भरूंगा, अगर इसकी इंस्टॉलमेंट बाउंस होती है मैं दे दूंगा, अगर आप इससे पैसे नहीं ले पा रहे आप मुझसे ले लीजिएगा, मैं खुशी खुशी इसका पैसा भरने को तैयार हूं। आपने तो बोला है ना, साइन किया भैया, तो पहले ध्यान रखना चाहिए था। गारंटर बनने से पहले सोचिए, क्योंकि जितना आसान गारंटर बनना है उससे कई गुना ज्यादा गारंटर से नाम हटवाना है। लगभग असंभव काम है ये, बहुत मुश्किल काम है।